जहिंत नमस्कार मेरे सेर सेर्णियों स्वागता आप सब्सक्राइब का अपनी यूटूब चैनल कमांड हो किर्मी में दोस्तों आज का जो वीडियो इसपेशली यह ससे जीडी जो प्रोफाइल के आप भो देने वाला हूँ साथ ही लड़कियों के लिए इन में से कौन सी स्वागत अपनी जानकरी इस वीडियो के माद़ेंशे आपको मिल जाएगी साथ लाड़ लो अगर आप SSE GD की तयारी कर रहे हैं तो हमारे offline base भी अभी नए सुरेवे हैं अब हमारे academy में आके तयारी कर सकते हैं guarantee base में तो उसके लिए नीची दिये गए नमबर पे call कर सकते हैं online हमारा जो base चल रहा अग्रीम base उसे आज ही join कर सकते हैं और AR इस बार NCB Narcotics Bureau भी इसमें चोड़ी गई है तो इनमें सभी काम बारी-बारी कर लेते हैं कि किसकी जोब कैसी होती है SS-Up Securated Security Force है यह जो सची वाले हैं उनकी सुरक सा देखता है ठीक है इसकी ज़्यादा तर जो जुटी रहती है डूटी जो रहती है वो रहती है दिल्ली में क्योंकि ज़्यादा तर हमारे तो सची वाले कहा है वो है दिल्ली में इसको सबसे आजसान सर्विस माना जाता है क्यों सबसे कम रिस्क वाली है सबसे कम रिस्क है निसमें इस डूटी में कोई रिस्क नहीं है क्यों क्यों कि आपको पता एक दिल्ली एक सेफ जगह है और परिवार एक केनी हमेशन जितने भी साल अगया आपकी 20 साल की सर्विस या 30 साल की जो भी सर्विस करोगे उसमें आपको परिवार साथ में रखने की सुईदा इसमें अच्छी मिलती है ठीक है सच्ची वालियों की निगरानी करते है सिर्फ सच्ची वालियों के बाद आप जो गाड़ देखते हैं वो यहीं लगते हैं ऐसा सब्सक्राइब शिक्रेट्री फोर्स दिल्ली पुलिस की तरहीं इनकी ड्रेस होती है आप ज़्यादा फरक नहीं कर पाऊगे जब आप लगावा देखो को ऐसे सब तभी पैसान पाऊगे कि यह दिल्ली पुलिस है यह ऐसा सब ठीक है इसकी तो सेलेरी की बात करें तो जो बेसिक पे हैलाड़ लो हो है 21,600 सबसे ज़्यादा कटो भी इसी की जाती है यानि जो भी इंटलीजेंट बच्चा हो इसी का फोर्म बढ यहां पर सच्ची वालों में इन में बहुत कम रिस्क होता है ड्यूटी फिक्स टाइम होती है तो यह एक अच्छी जगह है कि आपके अच्छी अस्टानिक से ड्यूटी निकल जाती है बेसिक पे 21,700 इसके पास में 24 परसेंट आपको इसमें डिये मिल जाता है ठीक है क्यों डिये नि एंचारे 24 परसेंट 24 परसेंट एंचारे मिलता है यहां डिये नि सोरी 24 परसेंट एंचारे मिल जाता है दिल्ली के बज़े से यह चीज मिलाकर अगर आप देखेगे अगर पहले साल यह आपकी जो ट्रेनिंग के बाद ट्रेनिंग में तो आपको पेमेंट मिलेग इस में SSF में, दूसरी आ जाती है, NIA, National Investigation Agency, ठीक है, इसमें भी रिस्क बहुत कम है, इसलिए इस जोब को बेटर माना जाता है, ठीक है, परिवार के साथ रहने के में अनुपति पोज़ादा होती है, आपने देखा होगा कई जैसे बड़े-बड़े जो केसे जैसे सुप्ष से लिए भी प्रोसेस मिलती है, इसमें अलग से कोई ज्यादा रिसक लाउंस नहीं मिलता है, यह नहीं आपको HR ही मिल जाता है, आप जिस सिटे में रहते हो उस सिटे का, इसे 24%, 16%, यह जो भी 8% जहां पर रहते हो, उसके लावाब डिये और आपकी बेसिक पेमेंट जो है 21, 30000, ठीक है, लग बग वही 30000 के आसपास आपकी पहले महीने से इसमें पेमेंट सुरू हो जाती है, जैसे ही आप डूटी जोइन करते हो, अब बात करते हैं, CISF, Central Industrial Security Force, CISF की डूटी कभी बच्चे रिक्मेंट करते हैं, इस्पेशली लड़कियों के लिए डूटी बहुत परिवार के साथ में रह सकते हैं, ठीक है, और सबसे कम रिस्क वाली डूटी है, बाकी फोर्स के बजाए, क्योंकि ज्यादा तर आपने सुना ही नहीं होगा, कभी कि CISF की कभी नक्सुरियों से मुटवाड होई या कसी, क्योंकि CISF की इनकी डूटी नहीं लगती है, ज्य and duty बाकी दिन रेस्ट और आप अपरिवार के साथ अपनी केमप ऐली रह सकते हो, और लड़कों के रह सकते हैं, लड़कों के साथ से तो लड़कों के साथ से बहसे बहस्त है, लड़कों के इसाप सह दो 100% बहस्ट है, और प्लस इसमें जिसे आपको risk allowance मिल जाता प payment के लवा जिसे 2007 एपको payment है उसमें प्लिस एंचारिय आपको मिल जाएगा और उसके साथ में रिस्क allowance भी आपको मिल जाएगा जैसे अगर घ्रिस अलाइंस भी आपको मिलेगा जैसे घ्र इंडिली में रहे रह रही हो तो दिली का मिलेगा या कहीं पर भी रहते हैं तो इस अब अगले यह BSAB Border Security Force यह लड़कों के साफ़ से तोगी सी मुश्किल हैं क्यों क्यों कि इसकी duty hard border area में duty है इसमें गश्ट भी जानी परती है पेट्रोलिंग भी जाना परता है और काफी hard duty है BASP की, border security force की, लड़कों के इसाफ से भी hard है लेकिन लड़कों का तो छो लो कोई बात नहीं, मुस्तन डेयर करी लेंगे, border security force, payment इसमें अच्छा मिल जाता है, क्योंकि risk allowance अच्छा मिलता है, जैसे अगर मानलो आप जमू में duty कर रहे हैं, तो लगबिक 20,000 आप वहां पर इसक आपको ज़्यादा नहीं मिलता लेकिन लटकों के साब से थोड़ी नहीं होती है ज्यादा सुवीदा इस वज़े से लड़कों के साब से कोई टेंशन नहीं है च्छानदार फोज वाले ऐसी फिलिंग आएगी बड़ी ऐसे कोई टेंशन वाड़ी बात यह नहीं है पाकिस्तान के साथ आपकी मुलाकात होती रहेगी CRP Central Regional Police Force जिसमें मैंने सर्विस किये भई पांस साल पांस साल मैंने CRPP में CRPP एक ऐसी फोर्स है जिसमें आपको बहुत सारा मुंकी मिल जाता है या लड़कों के लिए भी एच्छी है लड़कों के लिए भी एच्छी है हाँ इसमें रिष्क जरूर है जिससे CRPP के बात करेंगे तो कस्मीर में आतिंगों के साथ मुट्पेर करती है नक्सलियों के साथ मुट्पेर करती है रिष्क वाली ड्यूर्टी जरूर है लेकिन इसमें एक तो पेमेंट बहुत अच्छा मिलता है क्योंकि रिष्क लाउंस सब जगे है CRPP में सब जगे रिष्क लाउंस अगर आप जमू कस्मीर में इसके लावा मैं वेश्णो माता के ड्यूटी किया हूँ 37 गड़ में उड़ी साथ, जार खंड यहां पर किया मद्य प्रदेश में में इलेक्शन कराए है आंदर प्रदेश में किया है करनाटक में किया है आंदर प्रदेश में आप ड्यूटी करते विए रह सकते हैं क्योंकि इलेक्शन का कारिवाए को ने है जो आंतरिक शुर्ख साथ देश की वह कौन देखती है तो शेयर प्रदेश में पेमेंट आपको हमेशा अच्छा मिलेगा दूसरी पור्स के विजाएगर किसी भी पौशर मीरेखा जाया इन मेंसे तो सब सचर्फ पयमेंट कर ऐगर कोई उठाता है ठीक है थोड़ी जिस्क और रिस्क भी सबसे जदा अगर वह उठाता वो भी श्यार प्रदेश में सबस्टें इन अक्सर पैचान भी है देश में जैसे कोबरा में दूसरी बात सीरों के माध्य में आप कई बर्टिव में सकते हैं यह अपको D力 आपको आएइबड़ बर्टिव में जा सकते हैं पर अस विवसदिकर निजा-एफ्ट, volte C-iringxis बाच Avec है लेकिन सबसे अच्छी डूटी शेयर पिप की भी है इसमें कोई संदे नहीं है तो रिस्क तो रहता है बागी पेमेंट अच्छा है और आपको कई मिल जाते हैं कई forces में जाने की तो यह भी एक बहुत अच्छी बात है अब बात करें इंडियन तिब्बत बॉर्डर प्लीस इंडियन तिब्बत का जो बॉर्डर है इस पर होती है लड़कों के साब से भी तोड़ी मुस्किल है ठीक है ज्यादा तो जो ड्यूटी है हाई से यसे इस का मुक्ह रूफ से काम एक नेपाल डॉटर यसमे यसमे sounds सुरसा के कामों में मड़द करती है तो काफ़ी अच्छी डूटी है, पेइमेंट भी ठीक है, एससफी का अलॉंस कम रहता है, लेकिन फिर भी ठीक है, लेकिन एसबसे बेस्ट है Xbox. इससबी और this लड़कों के सबसे बेस्ट हैं, कि है बहुत ईष्णा सबसे नीयों होती है, Assam Raifle उन बच्छों के लिए ज्यादा बेस्ट है जिनका सफना होता है आर्मी में जाने का इनकी ज्यादा दूटी कहा होती है North East में होती है तो जो भी बच्छा आर्मी में जाने का सफना देखता है उसके लिए सिबसे बेस्ट है Assam Raifle ठीक है Assam Raifle की जो डूटी है वो बहुत बेस्ट है उन लड़कों क्योंकि एक तो आर्मी की वर्दी पहनने का मोका मिल जाता है आर्मी की केंटिन सुईदा है मिल जाती है वो भी सुईदा आपको पूरी मिल जाती है और जिनको आर्मी में जाने का जुनों था आर्मी में नहीं लग पाए उनके लिए Assam Raifle काफी अच्छी है प्लस North East में ज्यादा डूटी रहती है पूरी सर्विस तो उस हिसाब से भी उधर के जो बच्चे उनके लिए Best है ये Assam Raifle इसमें जो जितने भी Command होती है वो आर्मी उपिस्ट्रों के थूरू होती है Allowance अच्छे मिल जाते हैं इसमें Payment से मिल जाते हैं डूटी थोड़ी सी Hard होती है ठीक है इसकी डूटी काफी Hard होती है लड़कियों के साफसे तो लिए मुस्किल है मैं आपको उताता हूं इनमें जाते हैं जो जितने भी लड़कियां है इसमें जोइन करेंगी उनकी जाते ही टेकली कर दी जाएगी मतलब बाल काड़ दे जाते हैं तुरंती क्योंकि वहां पर बिल्कुल भी नहीं बखसा जाता पूरा आर्मी वाले रूल रेगुलेशन लगते हैं ट्रेनिंग के दोरां से जैसे लड़कों की जाती है वैसे ही इनकी की जाती है नार्कोटिक्स ब्ण्रो कंट्रोल नार्कोटिक ब्रह ये इस वार जोड़ी गई ए ठीक है तो इफ्टी ड्यूटी भी आसान है इसकी ज्यादा पोस्ट आई नहीं है पेमेंट सेम ऐसा सफ वाला ही इसमें है लाट लो तो यह है मोटा मोट ऐसा से जीडी का जोब प्रॉफ है अब आपके और भी कोई सवाल संदे रहे गए है तो आप कमेंट करिए बहीं जै हिंद जै भार करता है